चैनल पे warning strike आ गया, कैसे हटेगा? गाइस आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपके चैनल पे भी warning strike आया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे चैनल पे warning strike आया हुआ है, अगर आपके चैनल पे भी ऐसे ही warning strike आया हुआ है तो आप भी इसको जो रिमूव कर सकते हो। जी हाँ, तो 90 डे के बाद जो है इसको आप रिमूव कर सकते हो। youtube का एक न्यू रूल आया है, न्यू अपडेट आया है, जिसमें youtube ने अलाउ कर दिया कि आप अपने चैनल से warning strike भी रिमूव कर सकते हो। आज के इस वीडियो में इसको रिमूव करने वाला हूँ और दोस्तों इस वीडियो में यह भी जानेंगे कि आपके चैनल पे कितने strike आने पे आपका चैनल डिलीट होता है, क्या एक strike आने से आपका चैनल डिलीट होता है या फिर और strike आने से आपके चैनल डिलीट होते हैं। community guideline strike और copyright strike दोनों में डिफरेंट भी जानेंगे। कॉपीराइट क्लेम तो आप जानते हो क्या होता है और इन दोनों में भी हम डिफरेंट जानने वाले हैं। तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो लंबा ना हो इससे पहले आपको प्रोसेस बताते हैं कैसे जो आप warning strike को रिमूव कर सकते हो। तो इसके लिए गाइस आपको अपना स्टूडियो ओपन कर लेना है और यहाँ पे गाइस सबसे पहले आपको काम करना है, यहाँ पे देख सकते हो आप जैसे अपना डैशबोर्ड ओपन करोगे क्रोम पर, यहाँ पे आपको वार्निंग वाला जो ऑप्शन दिख रहा है वार्निंग पे आपको क्लिक करना है। जैसे गाइस आप वार्निंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हो community guideline strike, यहाँ पे आप देख सकते हो अगर what happen what happen again, अगर गाइज हम दोबारा ये गलती करते हैं तो क्या होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो if you violate the policy again within 90 days. जी हाँ, तो अगर 90 डे के हम अंदर, अगर गाइज हम 90 डे के अंदर अगेन से कोई मिस्टेक करते हैं, वॉयलेट करते हैं community guideline को, तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो सीधा सीधा इन्होंने बोल रखा है you don't able to think like, जैसे आप अपना अपलोड पोस्ट लाइव स्ट्रीम। जी हाँ दोस्तों, ना ही तो आप वीडियो अपलोड कर पाओगे, ना ही अपना कोई पोस्ट डाल पाओगे, ना ही आप लाइव स्ट्रीम कर पाओगे। तो ये सभी जो ऑप्शन है आपका वन वीक के लिए बंद कर दिया जाएगा अगर आप 90 डे के अंदर आपके चैनल पे ऑलरेडी एक warning strike आया हुआ है और एक और वॉयलेस आपके चैनल पे community guideline का आ गया है, तो इस कंडीशन में गाइस आप जो है अपने चैनल पे ना ही कोई वीडियो पोस्ट वगैरह कुछ नहीं कर पाओगे, एक वीक के लिए आपका सब कुछ बंद कर दिया जाएगा। सेकंड गाइज यहाँ पे आप इसको रिमूव कैसे करना है चलिए वो आपको बताते हैं। नीचे आपको टेक एक्शन का एक ऑप्शन शो हो रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। गाइज मैंने एक वीडियो डाला था पावर डायरेक्टर का जो वाटर मार्क है कैसे रिमूव करें, तो उस पर हमको strike मिला हुआ था, वीडियो मैंने तभी डिलीट कर दिया था, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, वीडियो आपको डिलीट नहीं करना है। इसके बाद गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो रिव्यू बेगन रिव्यू पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद गाइज आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही गाइज आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हो टेक अ पॉलिसी ट्रेनिंग, यहाँ पे लिखा हुआ है your warning will be expire in 90 day. जी हाँ, तो हमारे चैनल पे जो warning strike आता है वो 90 डे के बाद एक्सपायर हो जाता है, लेकिन गाइज एक्सपायर होता नहीं बल्कि हमको वो करना होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या है इनका how it is work, ये काम कैसे करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो complete the short training seven question. जी हाँ, तो सेवन क्वेश्चंस ये पूछेंगे हमसे, उन क्वेश्चंस का आपको सही आंसर देना होगा जब जाके आपका जो है warning strike remove होगा। तो सिंपल से आपको क्या करना है, टेक ट्रेनिंग पे आपको क्लिक करना है। टेक ट्रेनिंग पे जैसे ही आप क्लिक करोगे गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो, उसके बाद गाइस आपको नीचे यहाँ पे देख सकते हो सेवन क्वेश्चंस होंगे, फिफ्टीन मिनट के अंदर आपको उनको कंप्लीट आंसर देना होगा। सिंपल से आपको नीचे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही गाइस आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे, पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने होगा। Oscar is a blogger, he upload a video in which prank his friend. जैसे ऑस्कर एक ब्लॉगर है जो कि एक वीडियो अपलोड करता है, अपने दोस्त के साथ प्रैंक करता है। Changing her social media account profile photo setting, he show how to hack friend account using. तो गाइस ये जो है, क्या ये इट इज़ द वॉलेशन या ये वॉलेशन है? जी हाँ दोस्तों, इट इज़ वॉलेशन। तो इसको क्या करना है, यस इट इज़. इसके बाद आपको चेक पे क्लिक करना है। अगर आपका क्वेश्चंस का आंसर सही होगा तो यहाँ पे देख सकते हो दैट राइट्स। इसके बाद गाइज आपको नेक्स्ट करना है। इसी तरह से गाइज आपको सेवन क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे। अगर गाइज आपको इंग्लिश में सही नहीं आ रहा है तो आप इसको ट्रांसलेट करके जो आप इसको हिंदी में कर लेना। यहाँ पे मैं हिंदी में कर लेता हूँ जिससे मुझे समझने में आसानी होगा। तो गाइज हिंदी में मैंने कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे हमारा, ओल्गा एक वेबसाइट के बारे में एक ट्यूटोरियल अपलोड करती है जो कि आपको लॉगिन से बाईपास करने के एक लोकप्रिय मूवी स्ट्रीमिंग सेवा तक मुफ्त पहुंचाने की सुविधा देती है। तो क्या ये तो आपको पता ही है, सीधा सीधा वॉलेट करना है। तो यहाँ पे हम हाँ यह है, सिंपल से आपको करके जांच करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे यहाँ पे देख सकते हो दैट्स करेक्ट, यानी कि ये आंसर भी हमारा सही हो चुका है। इसी तरह से गाइस आपको सात क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे। अगर आपका सही है तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे गाइस आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन आपके सामने आ जाएगा और उसका भी आपको आंसर देना होगा। इसी तरह से आपको सेवन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। चलिए यहाँ पे हम ये कंप्लीट कर लेते हैं। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर हमने जो अपना अच्छा काम आपने परीक्षण पूरा कर लिया। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो आपकी चेतावनी 6 अप्रैल 2024 को समाप्त हो जाएगी। यदि आप इस चेतावनी को समाप्त होने से पहले दोबारा हानिकारक या खतरनाक नीति का उल्लंघन करते हैं तो आपको strike मिलेगी। यदि आप किसी भिन्न नीति का उल्लंघन करते हैं तो आपको एक और प्रशिक्षण लेने के अवसर के साथ एक और चेतावनी मिलेगी। जी हाँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्रशिक्षण बंद करें, सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे, उसके बाद गाइस आपको पीछे यहाँ पे एक बार और आपको क्लिक करना है, बंद करना, और यहाँ से आपको छुट्टी इस पर क्लिक कर देना है। अगेन आप अपने चैनल पेज को रिफ्रेश करोगे, यहाँ पे जैसे ही आप रिफ्रेश करोगे, रिफ्रेश करने के बाद अभी भी आपका वार्निंग यहाँ पे शो होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा अभी जो हमारे चैनल पर warning strike था, ट्रेनिंग कंप्लीट लिखा आ रहा है जनवरी 2024। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ये ट्रेनिंग कंप्लीट किया है और ये जो हमारा एक्सपायर्ड होगा गाइज, यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ 90 डे बाद ही हमारा ये अब एक्सपायर्ड होगा। अब जो हमने ट्रेनिंग कंप्लीट किया है इसके 90 डे बाद अब ये अगेन एक्सपायर्ड हो जाएगा। तो गाइज इस तरह से गाइज आप अपने चैनल पे warning strike आया हुआ है तो उसे रिमूव कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ, इस आई बटन पे क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हो your warning will be expire six April 2024। जी हाँ दोस्तों, अप्रैल 2024 में हमारा ये वार्निंग स्ट्राइकर रिमूव हो जाएगा। तो गाइज कुछ इस प्रकार से आप अपने चैनल से warning strike को रिमूव कर सकते हो।
आप गाइस बात करते हैं warning strike और copyright strike में क्या अंतर है। आपके चैनल पे community guideline strike है और copyright strike है, तो इस कंडीशन में गाइज आपका चैनल डिलीट होगा। जी हाँ, तो आपका चैनल 100% डिलीट होगा। अगर आपके चैनल पर ऑलरेडी कोई community guideline strike आया हुआ है और उसके बाद आपके चैनल, आपके वीडियोस पे कोई copyright strike आ जाता है, तीन copyright strike, guys copyright claim नहीं, copyright strike अलग चीज़ होता है और कॉपीराइट क्लेम अलग होता है। अगर आपके चैनल पे कोई community guideline warning strike है और उसके बाद आपके तीन वीडियोस पे, जी हाँ, तो तीन वीडियोस पे copyright strike आ गया, तो इस कंडीशन में आपका चैनल सात दिन में परमानेंटली डिलीट कर दिया जाएगा। तो ये वीडियो आपको पसंद आएगा, अगर वीडियो पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारे अपकमिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।